जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और लास्ट के लेक्चर में हमने क्लास एट्थ NCERT का chapter second from trade to territory पर बात की थी कि किस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी व्यापार करने आती है, पर धीरे धीरे अपनी टेरिटरी स्थापित करना शुरू कर देती है। और इसमें हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से कंपनी अपने पावर को इस्टेब्लिश करती है। तो बात करते हैं तो लास्ट के लेक्चर में हमने काफ़ी कुछ कवर किया था, जैसे औरंगजेब के बारे में हमने बात की कि किस तरह से जो लास्ट माइटी मुगल एम्पायर है उसने कुछ गलतियां की, या इनफैक्ट कह लें कि जागीरदारी क्राइसिस और और भी जो चीज़ें हैं, बिग जमींदार अपनी पावर को, अथॉरिटी को असर्ट करने लगे और इसके बाद से धीरे धीरे रीजनल किंगडम स्टेब्लिश होना शुरू हुई। और हमने बात भी की है ऑलरेडी कि किस तरह से रीजनल किंगडम पावरफुल होते जाते हैं और डेली एक इफेक्टिव सेंटर के रूप में काम नहीं करने लगता है। तो क्विकली रिकैप कर लेते हैं। उसके बाद हमने बात की थी कि किस तरह से सिक्सटीन हंड्रेड में ईस्ट इंडिया कंपनी को चार्टर मिलता है क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट के द्वारा कि आपके पास मोनोपोली होगी व्यापार करने की। लेकिन ये चीज़ ब्रिटेन के कंटेक्स्ट में तो सही थी, लेकिन बाकी के यूरोप के जो देश थे, देश हैं वो काफ़ी स्टिफ कंपटीशन यहाँ पे दे रहे थे इनको, ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो इसके बाद ये हमेशा इसी प्रयास में रहते थे कि जो बाकी के जो कंपनीज हैं, बाकी की जो व्यापार करने वाली जो देशों की जो कंपनी चल रही है, उन्हें किसी तरीके से ख़त्म किया जाए। और इस बार बहुत बहुत सारी इन कंपटीशन को ख़त्म करने के लिए बहुत तरीके के मेजर भी उठाए जाते थे। जैसे बहुत बार यहाँ पे अगर आप देखें, एक दूसरे के शिप को डुबाना, रास्ते को ब्लॉकेड करना, राइवल शिप को प्रिवेंट करना, इस तरह की चीज़ें भी देखने को मिलती थी। दोस्तों इसके बाद हमने बात की कि किस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल में पहुंचती है और किस तरह से प्लासी का युद्ध होता है। तो प्लासी के युद्ध के पहले हमने समझा कि कौन-कौन से रीज़न, कौन-कौन से कंसिक्वेंसेस बने थे। जैसे हमने बात की कि सिराजुद्दौला का जो आ, उसी के जो कमांडर थे सिराजुद्दौला के मीर जाफर, वो ईस्ट इंडिया कंपनी के तरफ से चले जाते हैं, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा उन्हें प्रलोभन दिया जाता है कि अगर हम इस युद्ध को जीत जाते हैं, प्लासी के युद्ध को, तो इसके बाद आपको बंगाल का नवाब बना दिया जाएगा। इस तरह की बातें देखने को मिल रही थी। और ईस्ट इंडिया कंपनी के साइड से रॉबर्ट क्लाइव थे, ओके, और बंगाल के नवाब में ऑफ कोर्स सिराजुद्दौला थे। तो ये सब कुछ बातें थी और भी बहुत सारे रीज़न है, उन रीजंस को भी हम लोग समझेंगे। लेकिन इस तरह से प्लासी का युद्ध लड़ा गया 1757 में। दोस्तों इस सोर्स सेकंड को पढ़िए, नवाब के बारे में बताया जा रहा है कि नवाब किस तरह से कंप्लेन करते हैं। 1733 में the Nawab of Bengal said about the English trader. English trader के बारे में क्या कहते हैं वो समझना भी काफ़ी ज़रूरी होगा, तब आप समझ पाएंगे कि किस तरह से नवाब और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच जो तनाव है, जो टेंशन है, वो बढ़ते गए। तो बताया जा रहा है कि जब ये फर्स्ट बार आए कंट्री में तो इन्होंने पिटीशन किया गवर्नमेंट से, यानी ऑफकोर्स बंगाल के नवाब से, कि हम्बल मैनर में कि हमें एक छोटा सा एरिया चाहिए, छोटी सी ग्राउंड चाहिए ताकि हम फैक्ट्री स्टेब्लिश कर सकें। और इस तरह से ये जैसे ही ग्रांट दिया गया और ये अपना एक स्ट्रॉन्ग किलेबंदी कर देते हैं और इसके बाद और भी कम्युनिकेशन वगैरह की सारी फैसिलिटी स्थापित कर दी जाती है और जो सेवरल मर्चेंट्स हैं उनको प्रलोभन दिया जाता है ताकि वो प्रोटेक्शन ले सकें। और इस तरह से काफ़ी बड़ा रेवेन्यू भी इनके द्वारा जनरेट किया जाता है, वन लाख के अप्रोक्स। और इसके बाद ये रोब करते हैं, प्लंडर करते हैं और great number of the king subject of both sexes into slavery into their own country. तो इस तरह से स्लेवरी भी देखने को मिलती है ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा।
और दोस्तों अभी रिसेंटली एनडीए के एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया वो भी हमने डिस्कस किया था कि किस तरह से प्लासी के युद्ध को एक फॉर्मल फाउंडेशन के रूप में ब्रिटिशर्स के देखा गया। ओके, तो ये बातें भी आपको ध्यान रखनी है। दोस्तों जब ये टेरिटरीज़ की ओर बढ़ रहे थे, जिस तरह से अगर आप प्लासी के युद्ध के बाद देखें तो धीरे-धीरे इनकी जो मंशा थी वो टेरिटरीज स्थापित करने में, टेरिटरीज एक्वायर करने में लगी रह रही थी। तो इन चीज़ों को डाउट के रूप में देखा गया इंग्लैंड में। और अगर यहाँ पे आप देखें तो एक पत्र भी लिखा जाता है प्लासी के युद्ध के बाद, रॉबर्ट क्लाइव जो कि प्लासी के युद्ध में नेतृत्व करते हैं और जीत भी हासिल करते हैं बंगाल के नवाब के खिलाफ, वो विलियम पिट को लिखते हैं जो कि इंग्लिश मोनार्क के एक प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं। उनको क्या लिखते हैं वो देखिए, but so a large sovereignty में possible possibly be an object too extensive for a mercantile company. यानी वही बातें की जा रही हैं कि अपनी बढ़ा चढ़ा के बातें की जा रही हैं कि यहाँ पे कोई डिफिकल्टी नहीं होगी एब्सोल्यूट पोजीशन को हासिल करने में, जो ये रिच किंगडम है इनके। तो यही बात ये एक तरह से आप कह लें इजाज़त, अनुमति या जो भी आप कह लें कि ये बातें बताई जा रही है, yes we are able to control this kingdoms. दोस्तों प्लासी के युद्ध के बाद भी कोई खास कंडीशन देखने को मिलती नहीं। सिराजुद्दौला जिसके साथ ये युद्ध लड़ा गया उसे असैसिनेट कर दिया जाता है और मीर जाफर को नवाब बना दिया जाता है, जैसा कि प्रोमिस किया गया था ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा कि युद्ध के बाद अगर हम लोग जीत हासिल करते हैं, मीर जाफर जो कि कमांडर थे सिराजुद्दौला के, उसे कह दिया जाता है कि आपको नवाब बना दिया जाएगा और वैसा किया जाता है। लेकिन कंडीशन उतनी सिंपल नहीं है। आगे अगर आप देखें, the company was still unwilling to take over the responsibility of administration, यानी युद्ध जीत जाने के बाद भी कंपनी नहीं चाहती थी कि बंगाल में डायरेक्टली एडमिनिस्ट्रेशन को हाथों में लिया जाए। और बेसिकली इसका रीजन भी बहुत ऑब्वियस है, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी उतनी जड़ें अपनी नहीं जमा पाई थी, वो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे फ़ायदा फ़ायदा उनका वो मेन मोटिव था कि ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पे लिया जा सके और इसके लिए एडमिनिस्ट्रेशन में डायरेक्टली घुसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और प्राइम ऑब्जेक्टिव जैसा कि हमने बात की कि ट्रेड को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेंड करना है, और ये तब भी किया जा सकता है कि अगर लोकल रूलर उनका साथ दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रिविलेजेस हासिल किए जा सके, टेरिटरीज को डायरेक्टली कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जैसे ही कंपनी डिस्कवर करती है कि ये चीज़ें करना मुश्किल है, तो हालाँकि देखिए बहुत बार सिचुएशन ऐसी बनी कि पपेट नवाब जो कि मीर जाफर है यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जो रखा गया, पपेट नवाब की हमने बात की थी, पपेट का मतलब कठपुतली होता है वैसे, तो आप समझ सकते हैं कि बेसिकली कहने को तो नवाब रूल कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो ईस्ट इंडिया कंपनी के मुताबिक चलेंगी। तो इस तरह की बातें देखने को मिल रही थी और ये हमेशा हेल्पफुल नहीं रहा, बिकॉज कंपनी चाहती थी कि कंपनी जिस तरह से चाहती थी ईस्ट इंडिया कंपनी वैसा हमेशा नहीं चलता था। आफ्टर ऑल यहाँ पे जो नवाब है उन्हें भी बहुत एक बेसिक अपीयरेंस मेंटेन करना होगा डिग्निटी और सॉवरेनिटी का, अदरवाइज जो उनके सब्जेक्ट्स हैं वो यानी जो जनता है वो रिस्पेक्ट कैसे करेंगी नवाब की। तो ये सब चीज़ें हैं, ये सब बातें हैं जो कि बहुत ऑब्वियस है। और इसके बाद तो इस तरह से कंपनी क्या करती, तो when Mir Jafar protested the company deposed him. तो जब मीर जाफर ने इसका विरोध किया, क्योंकि बहुत बार दखलंदाजी देखने को मिल रही थी, तो उसके जगह पे मीर कासिम को इंस्टॉल कर दिया गया। हम लोग आगे देखेंगे कि मीर कासिम कैसे आए पृष्ठभूमि में। इसके बाद मीर कासिम ने भी कंप्लेन किया, ऑफकोर्स कि नवाब की पोजीशन ही ऐसी थी कि किसी को भी नवाब के जगह पर रखा जाए तो कंप्लेन देखने को मिलेगी ही। तो उसके बाद फिर उसे हरा दिया गया बक्सर के युद्ध में, जो कि 1764 में हुआ, बंगाल से ड्रिवन आउट कर दिया गया और वापस से मीर जाफ़र को री इंस्टॉल कर दिया गया। इसके बाद नवाब को कहा गया कि आपको हर महीने पाँच लाख रुपए कंपनी को पे करने पड़ेंगे। क्यों इतने हैवी अमाउंट की बात की जा रही है? क्योंकि कंपनी के भी बहुत सारे खर्चे यहाँ पे देखने को मिल रहे थे, जो वॉर ये फाइनेंस करना था या ट्रेड ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना था, और ये बेसिकली एक मर्सेंटाइल कंपनी अपने फ़ायदे के लिए ज़्यादा से ज़्यादा काम करने का प्रयास करती है। दोस्तों मीर जाफ़र की डेथ हो जाती है 1765 में और जो कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी उनका मूड चेंज हो जाता है और अब उन्हें लगता है कि हमें नवाब खुद बनना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि बहुत उन्हें अपनी जो उनकी मेन मुख्य विचारधारा थी कि यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे लेने, वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा था यहाँ पे जो जब भी पपेट नवाब को रखा जा रहा था तो। तो फाइनली 1765 में मुगल एम्पायर अपॉइंट करते हैं, appointed the company as the Diwan of provinces of Bengal. तो मुगल एम्पायर के द्वारा जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसे बंगाल के दीवान के रूप में अपॉइंट किया जाता है। अब मुगल एम्पायर की बात क्यों आ रही है? क्योंकि ओवरऑल अगर आप देखें तो एक तरह से टाइटुलर किंग उस टाइम पे भी मुगल के द्वारा ही कहा जा रहा है, क्योंकि 1765 की बात हो रही है, तो ये पावर थी इनके पास। और इसके बाद अगर आप देखें तो दीवानी अलो करती थी कंपनी को कि जो बंगाल के जो वास्ट रेवेन्यू है, जो कि काफ़ी मात्रा में रेवेन्यू निकल के आता था, one of the richest province है। अगर हम लोग देखेंगे भी कि किस तरह से विदेश के यात्री आए हैं वो बंगाल के वेल्थ को डिस्क्राइब करते हैं। तो इसके द्वारा जो वास्ट रेवेन्यू है वो ईस्ट इंडिया कंपनी को पावर दे दी गई कि अब आप यूज़ कर सकते हैं। और इससे कंपनी की जो मेजर प्रॉब्लम थी, मेजर प्रॉब्लम ये थी कि ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू उन्हें निकालना था, ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई। और देखिए 1765 से पहले अगर आप देखें तो ज़्यादातर गुड्स जो खरीदे जाते थे इंडिया से ताकि व्यापार किया सके, ताकि सामान को खरीद कर वापस ब्रिटेन में ले जा करके और बाकी यूरोपियन देशों में ले जा करके बेचा जा सके, तो उस टाइम पर क्या होता था, काफ़ी ह्यूज मात्रा में यहाँ पर गोल्ड और सिल्वर पे करने पड़ते थे, तो इस वजह से आउटफ्लो देखने को मिलता था। अब ये जो आउटफ्लो था कि जो यूरोप के देशों से भारत में गोल्ड और सिल्वर आ रहे थे, ये भी बैटल ऑफ प्लासी के बाद रुक गया और एंटायरली खत्म हो गया जब ये दीवानी राइट्स को, जैसा कि अभी हमने बात की 1765 में जब दीवानी राइट्स मिल जाता है इन्हें, तो ये कंप्लीटली रुक जाती है, क्योंकि अब जो ये रेवेन्यूज़ है वो यहीं से निकाल ले रहे हैं ये, क्योंकि इन्हें राइट दे दी गई है दीवानी की। ओके, और इसके बाद अगर आप देखें तो बाकी के जो पैसे हैं कंपनी के ट्रूप को मेंटेन करने में, कंपनी के किलों को बनाने में और कलकत्ता में ऑफिसेज बनाने में खर्च किए जा रहे हैं। तो दोस्तों जैसा कि हमने बात की 1765 में दीवानी राइट्स के बाद कंपनी खुद ही नवाब बन जाती है, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ऑफ कोर्स कंपनी को काफ़ी सारा पावर और अथॉरिटी मिल गई है, लेकिन इसका मतलब कुछ और भी है। और यहाँ पे जितने भी कंपनी के सर्वेंट्स हैं उनके जो विजन्स है वो एक नवाब की तरह जीने के हो चुके हैं। बैटल ऑफ प्लासी के बाद जो एक्चुअल नवाब है बंगाल के, उन्हें काफ़ी ज़्यादा फोर्स किया गया ताकि उनसे लैंड और वास्ट सम ऑफ मनी लिया जा सके और ये ज़्यादा से ज़्यादा धनी बन सके कंपनी के ऑफिशियल्स के द्वारा। तो रॉबर्ट क्लाइव हिमसेल्फ बहुत सारा धन यहाँ पे जमा करते हैं। जब वो मद्रास पहुँचते हैं अठारह वर्ष की उम्र में 1743 में, तब उनके पास तो कुछ नहीं होता, लेकिन जब 1767 में ये भारत को छोड़ते हैं, भारत से जाते हैं, तो इनके पास आप देख सकते हैं फोर लाख वन, यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही है, फोर्टी लाख, ओके।
नहीं, ये four lakh one thousand one zero two pounds है, इतने सारे पाउंड्स ले करके, जो कि बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अगर आप देखें उस टाइम के पर्सपेक्टिव से तो आज तो ये रकम हज़ारों गुने ज़्यादा हो चुकी होगी, क्योंकि ये बात की जा रही है सेवनटीन सिक्सटी सेवन की, तो काफ़ी सारा धन, ये चीज़ें आपको याद नहीं रखनी ऑफकोर्स, आपको बस एक ब्रीफ ओवरव्यू होना चाहिए कि क्लाइव जब भारत से जाता है तो काफ़ी सारा धन यहाँ से जमा करके ले जाता है। और interestingly when he was appointed governor of Bengal in 1764, he was asked to remove corruption in company administration, but he was himself cross examined in 1772। कहने का मतलब यह है कि जब उन्हें बंगाल का गवर्नर बनाया जाता है, किसे, क्लाइव को 1764 में, तो कहा जाता है कंपनी, कंपनी एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा कि करप्शन हटाया जाए, क्योंकि करप्शन की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी। अभी हम लोग देखेंगे भी कि करप्शन को हटाने के लिए किस तरह के मेजर लिए जा रहे थे, जैसा कि हमने ऑलरेडी बात भी की हुई ऑलरेडी इस पर, बट फिर से हम लोग देखेंगे। और कंपनी एडमिनिस्ट्रेशन में करप्शन हटाने के लिए इन्हें रखा गया, बट सबसे ताज्जुब की बात तो यह है कि 1772 में ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा खुद इन पर ही सस्पिशन की निगाहों से देखा गया कि इनके पास इतनी वास्ट वेल्थ आई कहाँ से। ओके, हालांकि तो इनके जो ट्रायल हो रहे थे इसके बाद इन्हें एक्विट कर दिया गया, लेकिन ये 1774 में सुसाइड कमिट कर लेते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा धन यहाँ से, नवा, जो नवाब के रूप में जब ये बन जाते तो यहाँ से लेकर के जाया जा रहा था। दोस्तों लेकिन सब क्लाइव की तरह लकी नहीं होते, इसलिए कुछ लोग उतने धन नहीं ऑफ कोर्स लेकर के जा पा रहे होंगे, लेकिन फिर भी जो भी हम्बल बैकग्राउंड से आते हैं उस टाइम पे ब्रिटेन में, तो उनका एक मकसद होता था कि इतना कमा लिया जाए कि एक कंफर्टेबल लाइफ ब्रिटेन में जाकर के जिया जा सके। और जो यहाँ से काफ़ी सारा वेल्थ लेकर के जाते थे, यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं उन्हें नवाब कहा जाता था, जो कि एक एंग्लिसाइज्ड वर्जन है इंडियन वर्ड नवाब का। तो इस तरह से काफ़ी, क्योंकि नवाब का मतलब ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि अच्छा आप इंडिया से आए हैं काफ़ी सारा धन लेकर के, तो इस तरह की चीज़ें देखने को मिल रही थी। They were often seen as upstart and social climber in British society and were ridiculed or make fun in plays and cartoons. दोस्तों इन सोर्सेज को भी हम लोग इग्नोर नहीं करेंगे, छोटी सी होती हैं बट कुछ ऐसी बातें बता जाती हैं जो कि उस टाइम के पर्सपेक्टिव से समझने में हमारी काफ़ी मदद करेंगी। तो क्लाइव खुद को किस रूप में देखता है, तो पार्लियामेंट की कमेटी, ब्रिटिश पार्लियामेंट की कमेटी के टाइम पे, हियरिंग के टाइम पे क्लाइव डिक्लेयर करता है कि किस तरह से प्लासी के युद्ध के बाद वो अपने आप को किस तरह से किस पोजीशन में पाता है। Consider the situation in which the victory at Plassey had placed me. तो उस सिचुएशन को सोचिए जब प्लासी की विक्ट्री के बाद मुझे रख दिया गया, एट, एक बहुत ही बड़ा राजा, एक great prince was dependent on my pleasure and opulent, opulent का मतलब काफ़ी धनी शहर, ले एट माई मर्सी यानी मेरी मर्सी के अकॉर्डिंग चलेगी, जो रिचेस्ट बैंकर हैं वो एक दूसरे के खिलाफ, अ, बोलियां लगाएंगे मेरी स्माइल के लिए। I walked through vault which were thrown open to me alone, piled on either hand with gold and jewel. तो काफ़ी ज़्यादा धन और काफ़ी पावर की बात की जा रही है यहाँ पे क्लाइव के द्वारा। Mister chairman, at this moment I stand astonished at my moderation.
दोस्तों, जैसा कि हमने बात की कि कंपनी नवाब बन जाती है, जिनके पावर काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जाते हैं, लेकिन ये ऑफ कोर्स और भी एरियाज एक्सपेंड करने में लगे हुए होते हैं। और अगर आप देखें कि इंडियन स्टेट को किस तरह से एनेक्स किया गया, यानी ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन में बारी बारी से शामिल किया गया, सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन की जो बात की जा रही, जो एक दस, एक सेंचुरी की बात की जा रही, जो एक शताब्दी की बात की जा रही है यहाँ पे, तो इन सौ सालों में अगर आप देखें तो काफ़ी सारे की एस्पेक्ट्स देखने को मिलते हैं। जैसे कंपनी ने शायद ही कभी डायरेक्टली मिलिट्री अटैक किया हो किसी अननोन टेरिटरी में, बल्कि ये बहुत सारे अलग-अलग मेजर्स जैसे पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, डिप्लोमेटिक मेथड का इस्तेमाल करते हैं ताकि इंडियन किंगडम को एनेक्स किया जा सके। अगर आप बक्सर के युद्ध के बाद देखें तो कंपनी रेजिडेंट को अपॉइंट करती है इंडियन स्टेट में, पॉलिटिकल और कॉमर्शियल एजेंट होते हैं जिनका काम होता है कि कंपनी के इंटरेस्ट में काम किया सके, और इन्हीं रेजिडेंट के द्वारा company official began interfering in the internal affairs. तो जो इंटरनल अफेयर्स हैं जो कि इंडियन स्टेट्स में अलग-अलग स्टेट्स में देखने को मिल रहे हैं, उनमें ये इंटरफेयर करना शुरू करते हैं। इसके बाद ये बहुत चीज़ें डिटरमाइन करने की कोशिश करती हैं, जैसे ये डिसाइड करेंगे कि अगली बार गद्दी में कौन बैठेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट में किन्हें अपॉइंट किया जाएगा, तो इस तरह के। और बहुत बार तो कंपनी फोर्सेज के द्वारा कंपनी फोर्स करती है जो इंडियन स्टेट के अलग-अलग रूलर हैं उनको Subsidiary alliance को साइन करने के लिए। Subsidiary alliance है तो बहुत छोटा टॉपिक, लेकिन आई थिंक तीस चालीस सवाल ऑलरेडी यूपीएससी के डिफरेंट एग्जाम में से पूछे गए हैं, जो कि मैंने ऑलरेडी कवर कर दिया है, जिसकी वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दोनों जगहों पे दे दूंगा, वहां से आप जाकर के जरूर देख लीजिए, क्योंकि अगर यहाँ पे Subsidiary alliance पर बात करेंगे तो काफ़ी लेंथी वो वीडियो हो जाएगी, ये वीडियो हो जाएगी, इसलिए आप उसे जरूर देखें और बहुत कुछ आपको समझने को मिलेगा और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है Subsidiary alliance और क्वेश्चन भी काफ़ी सारे आए हुए हैं। तो यही Subsidiary alliance की बात की जा रही है। Indian rulers were not allowed to have their independent arm forces. तो मुख्य बात तो यही थी Subsidiary alliance की, वैसे सहायक संधि की, कि जो इंडियन रूलर, जो भारत के राजा हैं जो कि Subsidiary alliance को साइन कर लेते हैं, उन्हें अपनी इंडिपेंडेंट आर्मी रखने की इजाजत नहीं दी जाएगी, रादर देन ब्रिटिश फोर्सेज को आ, उसके स्थान पर रखा जाएगा। ठीक है, तो इस तरह की बातें थी। ऑफकोर्स इसके बदले में काफ़ी ह्यूज अमाउंट लिया जाएगा, तो इन सब्सिडरीज फोर्सेज के बदले में देखिए पे करना पड़ेगा। That the company was suppose to maintenance. तो ये मेंटेनेंस चार्ज बोल बोल करके लिया जाता था, बट काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ये लिया जा रहा था। और इंडियन रूलर अगर पेमेंट देने में असमर्थ होते हैं तो टेरिटरीज को भी ले लिया जाता था पेनल्टी के रूप में। तो इसी तरह से आप देख सकते हैं ये बेसिकली एक्वायर करने का तरीका है, एनेक्स करने का तरीका है। उदाहरण के तौर पर बताया जा रहा है जब वेलेजली गवर्नर जनरल होता है तो नवध के, अवध के नवाब को was forced to give over half of its territory to the company. तो वही बात है, अठारह सौ एक में जो अवध के नवाब है उनको अपनी आधी टेरिटरी देनी पड़ती है वेलेजली को, क्योंकि यहाँ पे ये माना जाता है, ऑफकोर्स ये कहा जा रहा है ऑफिशियल्स के द्वारा, ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, कि ये जो बातें की गई है Subsidiary alliance के तहत वो ये चुकाने में असमर्थ हैं। तो इस तरह के मतलब तरीके अलग अलग हथकंडे अपनाए जा रहे हैं ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा ताकि एनेक्सेशन पॉलिसी को फर्दर आगे बढ़ाया जा सके। Hyderabad was also forced to cede territory. तो ये सब क्वेश्चन भी बनते हैं कि इस, अ, सबसे पहले Subsidiary alliance में किस स्टेट को शामिल किया गया या किसने सिग्नेचर किया, तो ये सब मैंने ऑलरेडी उस वीडियो में कवर कर दिया है।
तो प्लासी और बक्सर के युद्ध के विषय में हमने बहुत कुछ समझा है, बट कुछ ऐसी बातें हैं जो उस NCERT वाली बुक में डिटेल में कवर नहीं है, तो स्पेक्ट्रम से हम लोग कवर कर लेंगे, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जब करेंगे तो वहाँ पे चीज़ें जिस अकॉर्डिंग पूछे जाएगी उसी के अकॉर्डिंग हमें अपनी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे देखिए बैटल के बारे में बताया जा रहा है और ये बैटल ऑफ प्लासी की बात की जा रही है कि किस तरह से स्ट्रॉन्ग फोर्सेज, जैसे कि हमने ऑलरेडी बात की भी है कि रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में जो कि मद्रास से पहुँचते हैं कलकत्ता, और इस तरह से यहाँ पे जो और भी जैसे अगर आप नवाब के साइड में देखें तो नवाब के जो ट्रेटर्स होते हैं, यानी नवाब के बजाय वो ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ चले जाते हैं, इसमें से मीर जाफर है और कुछ इन्फ्लुएंशियल बैंकर होते हैं बंगा, बंगाल के, जैसे जगत सेठ हो गए, राय दुर्लभ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पोजीशन ऑक्यूपाई करते हैं उस टाइम पे, ओमी चंद हो गए, ये लोग भी ट्रेटर बनते हैं बंगाल के नवाब के और ये दूसरी साइड में चले जाते हैं, और ये भी एक बहुत मेजर रीज़न है नवाब की हार का। ओके दोस्तों, आगे चल के जब हार हो जाती है तो हमें पता है कि मीर जाफर को फिर गद्दी में बैठा दिया जाता है, क्योंकि सिराजुद्दौला को हरा दिया जाता है। और इनफैक्ट वही बात ही होती है, क्योंकि सिराजुद्दौला के जो कमांडर होते हैं मीर जाफर, उसे इस बात का प्रलोभन दिया जाता है कि अगर आप ईस्ट इंडिया कंपनी के साइड से आकर के वॉर लड़ेंगे तो यहाँ पे आपको एक नवाब बना दिया जाएगा बेसिकली बंगाल का। हालांकि पावर जितनी भी हो बट बंगाल के नवाब बनाने की बात की गई थी। लेकिन अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस बढ़ रहा था मीर जाफर का, और ये काफ़ी इरिटेट हो रहे थे क्लाइव से और ऑफकोर्स ईस्ट इंडिया कंपनी से। तो ये एक सीक्रेट कॉन्स्पिरेसी में जुड़ जाते हैं डच के साथ चिनसूरा में। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और इसके बाद एक बात आपको और ध्यान रखनी है कि जैसा कि ईस्ट इंडिया कंपनी उनका हमेशा से फोकस रहा है कि जो बाकी की कंपनीज है, बाकी की जो जो भी व्यापार करने के लिए जो भी कंपनीज पहुंची हैं उनको किसी भी तरह से एलिमिनेट किया जा सके ताकि हम लोग अच्छे से राज कर सके। तो इस अगर इस तरह से कोई भी राजा या किसी भी, क्योंकि अगर आप देखें तो Subsidiary alliance के अंदर भी इनफैक्ट यही बात कही जाती है कि जितने भी टाइज हैं बाकी कंपनीज के साथ, बाकी जितनी भी ट्रेडिंग कंपनीज हैं उनके साथ, वो सारे आपको तोड़ने पड़ेंगे, ठीक है। तो यही सब बातें हैं। और इसके बाद अगर आप देखें तो जो इससे काफ़ी ज़्यादा एनॉय हो जाते हैं इंग्लिश की ईस्ट इंडिया कंपनी। और इसके बाद the treachery of Mir Jafar and his failure to make the payment to to the company annoyed the English. तो काफ़ी ज़्यादा इससे इंग्लिश गुस्सा हो जाते हैं। और इसके बाद Miran the son of Jafar died and then started a fight for Nawabship of Bengal between Mir Qasim, जो कि मीर जाफर के सन इन लो हैं, और मीरान के सन। तो इस तरह से अगेन फिर वही बातें निकल करके आने लगती हैं कि जब दो पक्ष यहाँ पे लड़ेंगे तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जरूर पृष्ठभूमि में आएगी। दोस्तों एक बात आपको ध्यान रखने वाली ये है कि जब हमने बात की डच की तो डच को बेसिकली हरा दिया गया था इंग्लिश के द्वारा बेदरा के युद्ध में, ठीक है। तो ये आप कैसे याद रखेंगे, इसे आप याद रख सकते हैं बैटल ऑफ बेदरा या फिर बैटल विथ डच, ठीक है। तो यहाँ पे जब आप बेदरा की स्पेलिंग देखेंगे तो यहाँ पे आपको डी दिखा, देखे, दिखाई देगा, तो ये बैटल विथ डच आप याद रख सकते हैं, क्योंकि ये कंफ्यूजन आगे चल के क्रिएट कर सकता है। एग्जाम में पूछा गया सिविल सर्विसेज में ऑलरेडी, डायरेक्टली नहीं बट अगेन स्टेटमेंट बेस्ड पूछा जाता है। तो ये कब हुआ था, 1759 में, ठीक है। 1757 में तो प्लासी का युद्ध हुआ और 1759 में जब हम लोग देखेंगे कि यूरोपियन कंपनी का आगमन कैसे हुआ तो हम ये चीज़ें डिटेल में कवर करेंगे, बट फिलहाल अभी आपको ये ब्रीफ समझना है।
बक्सर के युद्ध की बात करें तो प्रीलूड टू बैटल यानी बैटल से पहले क्या क्या चीज़ें देखने को मिली, तो कंपनी को लगा कि मीर कासिम एक आइडियल पपेट रूलर साबित होगा, लेकिन वैसा कुछ हुआ नहीं। Mir Qasim belied his expectation of the company, तो कंपनी की जो जो मांगी थी वो नहीं पूरी की गई। और जो डिप्यूटी गवर्नर थे बिहार के राम नारायण, वो रिपीटेड क्वेश्चन नवाब के द्वारा पूछा जा रहा था कि जो रेवेन्यूज है बिहार के वो सबमिट किए जाए, उनके अकाउंट सबमिट किए जाए, लेकिन नहीं सबमिट किया गया। तो मीर कासिम इस ओपन डिफायंस जो कि मनाही की जा रही थी उनकी अथॉरिटी की, तो ये बर्दाश्त नहीं कर पाए। और फिर but Ram Narayan was supported by the English, लेकिन राम नारायण को सपोर्ट मिला हुआ था इंग्लिश से। इसके बाद देखें तो जो कंपनी के दस्तक थे उनका काफ़ी मिसयूज किया जा रहा था और इसी वजह से क्योंकि नवाब को काफ़ी ज़्यादा टैक्स के टैक्स रेवेन्यू के लॉसेस देखने को मिल रहे थे और इसके कारण जो लोकल मर्चेंट है उन्हें अनइक्वल कंपटीशन हो रहा था, क्योंकि लोकल मर्चेंट वहाँ पे मार्केट में सर्वाइव ही नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल्स के द्वारा थी। By an imperial farman, the English company had obtained the right to trade in Bengal without paying transit dues. तो इस पर हमने बात भी की है कि इंपीरियल फरमान जारी करके इंग्लिश को हासिल होता है कि वो राइट टू ट्रेड कर सके बंगाल में बिना टैक्सेस और बिना ड्यूटीज़ के। दोस्तों बैटल ऑफ बक्सर की बात करें जो कि 22 अक्टूबर सत्रह में लड़ा गया, तो यहाँ पे अगर आप देखें तो कंबाइंड आर्मीज थी मीर कासिम की, जो कि बंगाल के नवाब हैं उस टाइम पे, अवध के भी नवाब इनफैक्ट थे यहाँ पे, जिसका नाम शुजाउद्दौला है, नवाब शुजाउद्दौला। इसके बाद शाह आलम सेकेंड जो कि उस टाइम पे मुगल किंग है। ओके, इन तीनों के कंबाइंड फोर्सेस को हरा दिया गया इंग्लिश के द्वारा 1764 में बक्सर के युद्ध में। तो इंग्लिश कैंपेन काफ़ी छोटा होता है लेकिन काफ़ी डिसाइसिव होता है और इस इंपॉर्टेंस की बैटल आप यहाँ पे समझ सकते हैं, ना केवल बंगाल के नवाब को बल्कि भारत के जो मुगल एम्पेरर है उन्हें भी इंग्लिश के द्वारा हरा दिया गया। तो ये काफ़ी ज़्यादा पावर यहाँ पे देखने को मिलती है और ये साबित होती है इससे कि नाउ दे आर लाइक, मतलब अब इनकी पावर काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है बेसिकली। और इसके बाद अगर आप देखें the victory made the English a great power in northern India and contenders for the supremacy over the whole country. तो इस तरह से ये नॉर्दर्न इंडिया में काफ़ी ग्रेट पावर को ऑक्यूपाई कर लेते हैं। दोस्तों इसी के सब्सिक्वेंट ईयर 1765 में इलाहाबाद की संधि होती है और इस संधि में कौन-कौन शामिल होते हैं, तो of course East India Company, Awadh के नवाब जो कि नवाब शुजाउद्दौला जिनका नाम है, और मुगल एम्पेरर शाह आलम सेकंड। और वही सब बातें होंगी जैसे नवाब शुजाउद्दौला एग्री हो जाते हैं कि इलाहाबाद को सरेंडर करेंगे और कारा को, शाह आलम सेकंड को 50 लाख की कंपनी को वार इंडेमनिटी की दी जाएगी कि वार का वो नहीं कहते कि वार आपके कारण हुआ तो इसमें जो खर्च हुए वो आपको देने हैं। इस तरह से जो हारी गई पार्टी है वहाँ से यहाँ पे पैसे लिए जा रहे हैं मुआवजे के तौर पर, और इस तरह से चीज़ें देखने को मिल रही हैं। दोस्तों तो अब हम लोग अपना टॉपिक को कवर कर चुके हैं और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे मैसूर की और बाकी किंगडम किस तरह से Britishers British East India Company के साथ वॉर में आते हैं। बट फिलहाल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे पूछा जा रहा है which of the following event made the English East India Company the legitimate master of the Bengal Suba. तो बंगाल सूबा के लेजिटिमेट मास्टर के रूप में ईस्ट इंडिया कंपनी को कौन सा इवेंट पावर देता है? बक्सर का युद्ध, प्लासी का युद्ध, फारूक सियार का फरमान या फिर इब्राहिम खान का फरमान। तो इसका आंसर देखिए प्लासी का युद्ध है। प्लासी के युद्ध के बाद जैसा कि हमने बात की हुई है कि ये लेजिटिमेट मास्टर बन जाते हैं बंगाल के।
इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि किस संधि के तहत ब्रिटिश कंपनी को दीवानी राइट मिल जाती है बंगाल, बिहार और उड़ीसा की मुगल रूलर शाह आलम सेकंड के द्वारा। तो इसका answer of course treaty of Allahabad है, जो कि 1765 में साइन किया गया। तो जैसा कि बक्सर के युद्ध की हार के बाद शाह आलम सेकंड अथॉरिटी दे देते हैं कंपनीज को कि बंगाल, बिहार ना केवल बल्कि उड़ीसा में भी दीवानी राइट दे दी जाती है। ईयर आपको याद रखना है, एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। इस सवाल की बात हमने कल भी की थी लास्ट के लेक्चर में, बट फिर से इसे देख लेते हैं। अच्छा क्वेश्चन ये है, ये C A P F two thousand ten का है। पहले स्टेटमेंट में कहा जा रहा है कि जो प्लासी का युद्ध है वो ब्रिटिशर्स के द्वारा जीता गया डिप्लोमेटिक स्किल का यूज करके rather than strength of arm. तो ये सही बात है, ज़्यादातर डिप्लोमेटिक स्किल्स यूज की गई। जैसे अगर आप देखें तो इन्फ्लुएंशियल बैंकर को अपनी तरफ किया गया, बंगाल के नवाब के जो कमांडर है मीर जाफर उसे भी अपनी ओर किया गया। तो बेसिकली डिप्लोमेटिक स्किल का यूज़ किया गया। दूसरे में कहा जा रहा है जो बक्सर का युद्ध है वो कल्मिनेट होता है ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद के साथ। तो ऑफकोर्स बैटल ऑफ बक्सर के बाद ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद साइन की जाती है और अवध के नवाब जो कि नवाब शुजाउद्दौला है उनके साथ ये ट्रीटी की जाती है मेनली, और इसके साथ ऑफकोर्स जो मुगल एम्पायर है शाह आलम सेकेंड वो भी शामिल होते हैं। तो दोनों ही बातें यहाँ पे सही हैं, तो हमारा आंसर आएगा ऑप्शन सी। ये क्वेश्चन सी डी एस 2014 का है। पहले में कहा जा रहा है battle of Buxar provided the key to the English to establish their rule in India. तो सही बात है, बक्सर के युद्ध के बाद इंग्लिश को एक की मिल गई ताकि वो भारत में अपने स्टैब्लिश कर सके पूरे रूल को। दूसरे में कहा जा रहा है the treaty of Allahabad concluded in 1765 enable the British to establish their rule in Bengal. तो ये भी सही बात है, इलाहाबाद की ट्रीटी के बाद जो कि 1765 में घटित हुई, ब्रिटिशर्स को ये पावर मिल गई कि वो अपना रूल बंगाल में स्थापित कर सके, और इसके बाद डुअल गवर्नमेंट आएगी, वो भी हम लोग देखेंगे। तो इसका आंसर क्या बनता है फिर? Option C. दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो सीरीज पसंद आ रही होगी और आप अपने सुझाव और राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और उस वीडियो में फिर आगे बात करेंगे कि किस तरह से बाकी के जो किंगडम है वो टसल में आते हैं ब्रिटिशर्स के साथ, और भी बहुत सारी चीज़ें समझेंगे। तो उम्मीद है आपको इतिहास समझने में इस वीडियो सीरीज से हेल्प मिल रही होगी। और देखिए हम लोग NCERTs कर रहे हैं, बट बहुत सारी एक्स्ट्रा बातें अगर मिलेंगी तो उसे भी ऑफकोर्स शामिल करते जाएंगे। सारी चीज़ें पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको बहुत स्मार्ट स्टडी करनी पड़ेगी तभी फ़ायदा निकल करके आएगा। और आपको समझना पड़ेगा कि कौन से टॉपिक एग्जाम के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बताएगी। इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं हर चैप्टर में इंक्लूड करता हूँ जहाँ पर भी पूछे गए हैं। धन्यवाद।